नमस्कार किसान भाईयो मैं सूर्य देवल फिट से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल एगरिकल्चर गुरुजी में किसान भाईयो आज हम बात करेंगे पोधा गन्य में वजन कैसे बढ़ाएं जिससे कि किसान भाईयो को बहुत ज़्यदे फादा देखने को मिल जाए किसान जैसा कि इस समय वर पेठी गन्य की गिराई हमाई चल रही है पेठी गन्य की सप्लाइ इस समय पर लग बग सभी किसान भाईयों से बात हुई और कमेंट सेक्शन में कमेंट बहुत सारे आए कि सर इस वर्स जो है गन्य के अंधर वो वजन देखने को नहीं मिल रहा है तो ऐ यानि कि ऐसा कह सकते हैं कि लगभग 15 जनवरी के आसपास जो है पोधा गन्ना गिराई के लिए तयार हो जायागा तो किसान भायों आपको कौन-कौन से खाद इस समय पर डाल लेनी चाहिए जिससे कि जो आपका पोधा गन्ना है वो हमारे पेठी गन्नी की तरह वजन ना निक करते हैं यदि अभी तक आपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब पलने जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी किसान भाईयों को जल्द से जल्द मिल सके तो जो सीजन हमारा पेड़ी गन्नी का चल रहा है इसम गन्ने का जो हमारी कीमत थी वो भी बहुत जाद है नहीं बढ़ी है मात्रवी तक जो है तीन सो पचास रुपय का रेट हमें मिल रहा है लेकिन उम्मीद है कि हो सकता है कि गन्ने के जो रेट हैं ये जनवरी के आसपास आ करके बढ़ जाएं क्योंकि जैसे कि अभी सरकार ने कीमत बढ़ाई है वो थोड़ी ऊपर पहुच गई है यूपी सरकार से तो हो सकता है यूपी सरकार भी कुछ कीमतों में फिर बदल कर दे तो चलिए सुरू कर लेते हैं बताता हूं मैं आपको कि पेड़ी गन्ने की तरह हमारा पोधे गन्ने का वजन निकल करके न में ले तो किसाने पोधे गन्ने का आपको थोड़ा देखरेक रखनी है अभी आपके पास लगभग एक महीने का समय वाकी है और एक महीने के अंदर अपने गन्ने के अंदर आप वजन को बढ़ा सकते हैं तो सबसे पहले तो किसान भाईयो आपको ध्यान में रखना है कि हम कि अधर पानी की मात्रा बढ़ जाएगी और मिठास की मात्र अधर वो थोड़ी कम Ho जाएगी जिससे की किसानवाईएो आप जब गशने को ले कर के मीब के अंधर जाएंगे सप्लाइ करेंगे तो गशनें आपको बढ़ करके मिलेगा दूसरा किसानवाईओ आप इसके दो खाद भी डाल सकते हैं और इन खादों को आपको कम से कम बारे बारे तेरे तेरे दिन के अंतर से डालना है याने कि आज की डेट में यदि आपको अपको खाद डालना है तो आफ जो है लगवग 20 पूम बांधम आपको लेड़ और सिच्चाई से पहले अपने पोधे गन्य की जड़ों के पास में इसे डलवा दें और बाद में आप सिच्चाई कर दें, इतना कन्य के लगबग 12 से लेकर 13 दिन के बाद किसानवाई हो, आपको कैलसेम नाइट्रेट लेना है किसानवाई हो, लगबग 15 किलोग्राम और उस कि गिराई से पहले पहले इन दोनों कार्यों को कर लेते हैं, तो आपका पोधा गन्य बहुती अच्छा रिजल्ट आपको निकाल करके देगा, गन्य की मोटाई भी बढ़ेगी, गन्य के अंदर सुक्रोच की मात्रा भी बढ़ेगी, और गन्य का जो वजन होगा तब आपको पता चलेगा कि कौन से के अंदर कितना रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा, तो उम्मीद है, मैं आपको एक सही और अच्छे जानकारी दे पाया हूँ, यदि वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले करना बिल्कुल अजर कितना बिल्कुल अपको जो जानकारी?